Hey guys, welcome to SUCCESS DILIP. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट है, North Eastern Railway Gorakhpur division से जो अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज निकाली गई थी उनकी फाइनल कटअप लिस्ट जारी कर दिया गया है। तो जितने भी कैंडिडेट सबसे पहले सिलेक्शन हुआ है, जो भी कैंडिडेट का SUCCESS DILIP की ओर से बेस्ट ऑफ लक और कॉन्ग्रेचुलेसन भी आपके आगे की लाइफ के लिए। मैं बताना चाहूँगा गाइस एक इंपॉर्टेंट नोट्स की अगर आपको कहीं पर भी रेलवे से अप्रेंटिसशिप करने का मौका मिल रहा है, अदरवाइज वैकेंसीज निकल रही है, तो ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि आने वाले दिनों में जितने भी कैंडिडेट रेलवे से अप्रेंटिसशिप करेंगे उनको फाइनली परमानेंटली कर दिया जाएगा। जी हाँ, इस पे मुद्दा जो है उठ चुका है और काफ़ी यहाँ पर कैबिनेट डिसीजन कभी भी ले सकती है। तो होपफुली जितने भी कैंडिडेट रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं जागरूक हो जाइए, बहुत बड़ा बेनिफिट्स आपको होने जा रहा है। मैं इस वीडियो में तत्काल बात करने वाला हूँ कि फाइनल कट ऑफ कितनी जाती है आखिर रेलवे में। इंडिया के किसी भी डिवीज़न से आप रेलवे से अप्रेंटिसशिप करेंगे, अदरवाइज अप्रेंटिसशिप का फॉर्म फिल करेंगे तो मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा। तो आखिर मेरिट बनती कैसी है और कितनी हाई कट ऑफ जाती है, स्टूडेंट का काफ़ी सारा सवाल होता है। जैसे कि मुझे कोलकाता से फॉर्म फिल किए हैं सर, मैं देवपुर डिवीज़न से फॉर्म फिल किया हूँ, तो मेरे कट ऑफ जो है कितनी हाईएस्ट जा सकती है। तो जो भी कैंडिडेट को ये डाउट रहता है इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा। मैं बताने जा रहा हूँ Railway Apprentiship में कितनी हाई कट ऑफ जाती है, रिलेवेंट आपको ट्रेड से लेकर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
और एक बात गाइस, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें गवर्नमेंट जॉब की इसी तरह पल पल की अपडेट पाने के लिए।
तो गाइस मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऑफिशियल जो नोट वेबसाइट है इस पे ओपन कर रखा हूँ। आप देख सकते हैं result cut off list of selection candidate for act apprenticeship training 2019-20, ये 3 अगस्त 2020 को जस्ट अभी रिलीज किया गया है। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, एक्चुअली मैं डिस्क्रिप्शन का लिंक दे दूंगा। तो चलिए गाइस ये पीडीएफ हमारा डाउनलोड हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लिखा गया है रेलवे भर्ती सेल पूर्वोत्तर रेलवे, जो हमारा North Eastern Railway Gorakhpur apprenticeship out की गई थी। और जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्शन हुआ वो टोटली हाई स्कूल के मेरिट पे, यानी हाई स्कूल के मार्क्स बेसिस पे उनकी कट ऑफ लगी है, उनका मेरिट लगा है। तो सबसे पहले मैं ट्रेड की बात करूँ कारपेंटर के लिए, तो कारपेंटर में जनरल के लिए देख सकते हैं 63.80 गया है और ईडब्ल्यूएस में आपका 55.40 गया है। एससी के लिए 54.40 और एसटी के लिए 54.15 है। ओबीसी के लिए लगभग 50 गया है, एक्स सर्विसमैन के लिए, और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी के लिए कोई भी वैकेंसी जो है वो अवेलेबल नहीं थी। तो गाइज आपको अंदाज़ा लग सकता है कि कारपेंटर की कितनी हाईएस्ट कहीं भी कट ऑफ जा सकती है। इतना मत सोचिएगा, गोरखपुर में काफ़ी काफ़ी सारे यहाँ पर कैंडिडेट अप्लाई किए थे और ये मैक्सिमम कट ऑफ है। तो अगर इतना आसपास आपका मार्क्स बन रहा है, आपका मार्क्स है, तो आप इंडिया की किसी भी यहाँ पर डिवीज़न से अप्लाई करें रेलवे अप्रेंटिसशिप के लिए, तो आपका सिलेक्शन होना निश्चित होता है। चलिए यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिशियन की बात करूँ तो 91.020 गया है। तो इतना अधिकतर कम जो इलेक्ट्रिशियन का कटअप तो जाता ही है, 89 गया आपका ई डब्ल्यू एस का, अदरवाइज़ यहाँ पे 79 देख सकते हैं एस सी का गया है, 87 आपका एस सी के लिए गया है, अदरवाइज 77 गया है ओ बी सी का। तो ओ बी सी वाले बच्चे कमेंट करते हैं कितना में सिलेक्शन होगा, तो देख लीजिए सर आपका कितना मार्क्स होने पे फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। एक्स सर्विसमैन के लिए 84 और यहाँ पे पी डब्ल्यू डी के लिए कोई वैकेंसीज नहीं थी। फीटर के लिए यही बात करूँ तो जनरल के लिए 86 है, ई डब्ल्यू एस के लिए 80 है, एस सी 83 और एस टी 63, ओ बी सी 84 और एक्स सर्विसमैन 73, पी डब्ल्यू डी 75। अक्सर मैं बात करूं कि इतना मार्क्स डिफरेंस क्यों होता है, कहीं पे जनरल देख सकते हैं यहाँ पे एस टी में 63 और 83 गया है। ये डिपेंड करता है कि कितने कैंडिडेट ने फॉर्म को फिल किया है वहाँ पर, तो ज़्यादा मार्क्स आपका डिफरेंट नहीं होगा। आप जितने भी वैकेंसीज आउट होती है अप्रेंटिसशिप की, मैक्सिमम यहाँ पे 91, 92 उससे ज़्यादा कभी कटअप जाती उतना नहीं है। होपफुली कहीं कहीं जाती है, लेकिन मैक्सिमम आपको इतना ही देखने मिलेगा 90 प्लस मार्क्स तो आपका है, तो फिर भी आपका कहीं पर भी सिलेक्शन हो जाता है, कहीं किसी भी ट्रेड से क्यों ना बिलोंग करते हैं। चलिए मशीनिस्ट के लिए बात करें तो 88 है जनरल का और 86 है आपका ई डब्ल्यू एस का, 86 वहीं पर एस सी का भी गया। देख सकते हैं कितनी कंपटीशन, अब एस सी वाले भी स्टूडेंट काफ़ी अप्लाई करते हैं। 87 ओ बी सी का जाता है, 79 आपका एक सर्विसमैन का भी जाता है। तो मशीनिस्ट का भी यहाँ पे काफ़ी कंपटीशन है। मैकेनिक डीजल के लिए तो 85 जनरल है, 82 ई डब्ल्यू एस और 82 एस सी का भी है, 76 आपका एस टी का और 82 देख सकते हो ओ बी सी का। यानी कि मैं बात करूँ यहाँ पर देखें तो एस सी से ज़्यादा कटअप यहाँ पर तो चल, ओ बी सी से ज़्यादा कटअप आपका एस सी का चला गया है, तो ऐसा भी कहीं कहीं होता है। अब नेक्स्ट में बात पेंटर का, तो पेंटर आप देख सकते हो 68 कटअप गया जनरल का, 56 गया ई डब्ल्यू एस का, 60 कटअप है एस सी का और यहाँ पर 57 गया है ओ बी सी का। तो पेंटर वालों के लिए ग्रीन सिग्नल है, कहीं पर भी अप्लाई कीजिए, मार्क्स अच्छा है। होपफुली I T I किए हैं तो 80 प्लस मार्क्स तो होगा ही, आप अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पे 10 से मार्क्स कुछ तो मिल ही जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वैकेंसी है टर्नर की 88 है, गया है जनरल, 87 गया ई डब्ल्यू एस, 86 गया आपका एस सी का, 84 गया एस सी और 87 गया ओ बी सी। यानी लगभग लगभग आप जहाँ भी देखिएगा तो एस सी और ओ बी सी का लगभग कटअप सेम जा रहा है। यानी कि मैं बात करूं अब कटअप जो है काफ़ी सारा कंपटीशन होने जा रहा है आपका एस सी और ओ बी सी में। तो जितने भी ओ बी सी कैंडिडेट हैं थोड़ा सा आप जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए, क्योंकि एस सी वाले जो भी हैं बच्चे भी आ रहे हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर वेल्डर के लिए, वेल्डर के लिए 78 है जनरल में, 74 है ए डब्ल्यू एस, 76 है आपका एस सी और यहाँ पर देख सकते हैं 71 है एस टी और 75 आपका गया है ओ बी सी में। फिर भी आप यहाँ पर देख सकते हो ओ बी सी से ज़्यादा कटअप गया है यहाँ पर एस सी का। तो होपफुली कितनी ज़्यादा कटअप जा रही है एस सी के कैंडिडेट यहाँ पर आप देख सकते हो। एक्स सर्विसमैन 64 और ये सब का तो कहना नहीं है, अगर आपका 50 70 प्लस भी मार्क्स है तो आप ला सकते हो आराम से, कटअप आपकी अच्छी है।
तो ये होपफुली आपको इससे पता चल गया इस वीडियो देखने के बाद जितने भी कैंडिडेट कहीं से भी फॉर्म फिल करना चाहते हैं कि मेरा मार्क्स कितना है, अदरवाइज़ कितना होना चाहिए कि मेरा सिलेक्शन हो जाए। गाइज एक्चुअली ये टेंथ पास के जितने भी कैंडिडेट यानी कि हाई स्कूल पास आउट के जितने भी कैंडिडेट हैं उसके मार्क्स से बेसिस बनाया गया है। लेकिन अगर आपने टेंथ प्लस यहाँ पे आईटीआई लगता है तो बिल्कुल इसी तरह का ही मार्क्स मेरिट बनता है और उसी तरह फ़ोटो आपको सेम दिखेगा। तो गाइस ये वीडियो आपको काफ़ी नॉलेजेबल लगा, लाइक करें, इसे अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए। फिलहाल मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।